नवसकार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का निमी टेक्निकल क्लासेस में आज के इस वीडियो हम देखेंगे कि जो आपका PGCL की वेकेंसी रणिंग में चल रही है जिसका फोर्म अपलाई करने का डेट तै किया गया था 22 नवंबर को लेकिन कुछ टेक्निकल एरस के कारण, टेक्निकल इसू के कारण उनका जो लिंक था वेक साइट था उन्होंने तो active कर दिया लेकिन वो लिंक चल नहीं रहा था, वो वेक साइट चल नहीं रही थी तो देखे वो प्रोसेस क्या है। आपको फर्म अप्लाई करना कैसे है। क्या बार ऐसा होता है कि एक pengiprie कर देता है लेकिन बाद के पता चलता है कि उनका फर्म ही करते हो गया। की रदीरर है। तो शेवी मह भीक है, हेली है। हम process को समझेंगे कि कैसे कैसे आपको इसमें form को apply करना है देखेगा सबसे पहले आपको कौन सा कदम उठाना है कि किसी भी browser को यानि कि आप Google को open कीजेगा और वहाँ पर search box में type कीजेगा search box में type कीजेगा power grid.in जैसे power grid.in आप लिखेंगे search कीजेगा उसके बाद first उपर में पहला आपको आएगा एक opening का option opening को आप click करेंगे है ना कैसा opening आएगा मैं आपको वो process step by step बताता चलता हूँ ये रही opening है ना ऐसा एक option आएगी इस option को आप click करिएगा click करते ही ये pop-up आपको खुल जाएगे ये pop-up फुलते ही आपको क्या करना है नीचे scroll करना है और ये जो numbering चल रहे है ना 1, 2, 3 आपको इसको कहा तक ले करके जाना है 20 नंबर तक कहा तक 27 नंबर तक ले के इसको आपको जाना है यानि कि scroll करते रहना है यहाँ पर एक option आर ये देखिए regional opening यानि कि छेतरी भरती है ये तो थोड़ा सा आप और scroll कीजेगा ये ही आपकी recruitment of junior technician training electrician ये एड़टीज नंबर और ये date है अगर आप चाहें तो ये application यही से download भी कर सकते है एड़टीज को और यहाँ पर एक option है click here to register या login and apply login भी कर सकते है register भी कर सकते हैं यही से apply भी कर सकते हैं तो चलिए हम process को समझते हैं हम यहाँ से apply का option पे click करते हैं और click करते ही यह एक pop-up आपके सामने खुलेगी हैना सबसे पहला window जो खुली है यह क्या कह रही है कि candidate login यानि कि आप candidate है आप इसको login करेंगे login करने के लिए आप के पास दो option है क्या क्या है या तो mobile नमबर डालके करिए या फिर email नमबर डालके करिए याद रखेगा personal mobile नमबर होना चाहिए personal email ID होनी चाहिए और यह जो capture है इसको यहाँ पर भर देना है भरने के बाद new register पर आपको क्या करना है क्लिक करना है चले मैं करके दिखाता हूँ new registration आप कर रहे है new candidate है पहली बार form बर रहे है तो आप इसको करिए इसके बाद देखे दूसरी pop-up खुल के आएगी इसमें लिखावा candidate register आपको यहीं पर सहोलियत से आपको form को अपलाई करते समय इन चीजों को देहान में रखना ह email id बोला गया है तो आपको कौन सा email id डालना है कई बार ऐसा होता है कि आप एक ही email id चलाते हैं उसी email id को bank में भी दे रखे होते हैं कई सारे application कई सारे website को login permission दिये होते हैं login किये होते हैं तो ऐसा email id आपको अपना एक अलग से personal email id बनाए बनाए है और उसी email id को यहाँ पर fill क कीजेगा can now lesson me to heck nen Kim а alternate email का मतलब इनका क्या है कि आपको एक मेरा यहां पर डाल है कि जो आपके डिवाइस में लोग इना हो यह यह नहीं कहे रहे हैं कि आपके अपको एसा इमेल जो आपके डिवाइस में लॉगिना हो क्यों कैबार ऐसा होता कि 4 हमारी खराब हो जाती है फोन खो जाती है, फोन चोरी हो जाती है, तो इस case में आपका email तो फिर गया ना, तो आप एक काम कीजिए, अगर आपके पीता जी, आपके फादर का email ID है, उनका email ID डालिये, अन्य था, आप अपने बड़े भाई का भी email ID डाल सकते हैं, यानि कि आपको other, मतलब कि other device में जो email ID login है, उसी को आप डालियेगा, alternate email, फिर यहां पर है आपको mobile number, अब mobile number में भी गलती हो सकती है, कैसे, यूँ समझे कि आपके पास एक ही seem है, या फिर दो ही seem है, समझे, आपने ऐसा mobile number डाल दिया, जिसमें आप कभी recharge नहीं कराते, ऐसा आपने mobile number डाल दिया, कि यू समझे कि दुनिया भर की लोगों से आप उसी mobile number से बात कर रहे है, हो सकता है कि आपकी जो जीएफ हो है, जो गल्फरेंड हो या बीफ हो, आप जब तक मामला सही चलता है, तब ठीक रहता है, कोई दिक्कत नहीं, जब ब्रेक अप होती है, तब दिक्कत आती है, यानि कि अपनी girlfriend को ह हटा देते हैं, अगर आपने number हटा दिया, तो फिर आप resistance, याना PGCL अगर उसको कुछ भेजना होगा, OTP वगरा, OTP नहीं, कुछ message भेजना होगा, तो वो नहीं भेज सकता, इसलिए आपको mobile number अपना personal खुद का डालना होगा, और without leading, यानि कि आपको शुरू में 0 नहीं लग दाना है, वो खुद बखुद सिलेक्ट कर लेगा, इसके बाद आपको एक alternate mobile भी डालना है, आप अपने पिता जी या आपने बड़े भाई का डाल सकते हैं, फिर यहां पर देखिए, जो capture code दिया गया है, उस capture code को डालिएगा, याना, capture code को डालने के बाद देखिए, नीच यह रजिस्टर का भी option है, यह जो register का option है, और यह login page का option है, यह login वाले page option को आपको click करना है, जैसे ही आप इसको click करेंगे, click करते ही देखिए क्या होगा, आपके सामने और कुछ नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ क्या खुलने वाली है, यानि कि यहां पर एक option खुलेगी, जिसमें आपको select करना होगा, अपना reason, यह देखिए, जैसे कि यह आपका reason है, अलग-अलग reason में आप एक ही reason में form को apply कर सकते हैं, अब यहां पर reason कितने हैं, देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, total 9 reason में यह vacancy है, आप एक candidate है, तो एक ही candidate, single candidate, single ही reason में form को apply कर सकता है, अब यहां से candidate, mistake उन से क्या होता है, अगर आप मद्ध प्रदेश के निवासी हैं, अगर आप कहां कहे हैं, मद्ध प्रदेश के, तो आपको form कहां पर भरना चाहिए, जैसे कि आपका यह reason है, northern region third, और western region second, क्योंकि इसमें देखिए, part of मद्ध प्रदेश, मद्ध प्रदेश का भी कु आप किसी में भर सकते हैं, लेकिन आप यू, कई सारे वेकेंसी ऐसे भी होते हैं, कि आप कहीं भी form अप्लाई कर रहे हैं, किसी भी region में, किसी भी area में, आपको, अगर आपका selection हो जाता है, आपकी service लग जाती है, लेकिन कुछ टाइम बाद ऐसा होता है, कि वहां से आपका transfer होके आपके state में हो जाती है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, अगर आप माल लीजे कि ये Delhi वाले region में form अप्लाई किया, आपने और आपका selection Delhi में हो गया, तो फिर आपका transfer कभी भी नहीं होगा, जहां पर आप चाहेंगे, इसलिए आप अपने state में, अगर आप या फिर western region second में form को apply कीजेगा, यह रही mistake, यहां भी student mistake कर देते हैं, फिर इसके बाद देखें, एक और option है, यहां पर साफ साफ लिखा गया है notification में, point number first को पढ़िए note में कि the vacancies are region specific and are not interlinked with each other, यानि कि जितने भी, जितने भी देखें, यह आपके यहां पर जो दिखाय दे रहे region, यह आपस में कोई interlink नहीं है, सारे के सारे अलग-अलग vacancy है, है ना, इसलिए एक ही region में form को apply कीजेगा, अन्य था, वेवसाइट जो है, वो तो submit कर लेगा आपके form को, लेकिन जब cross check होगी ना, तो आपका जो form है, वो पूरी तरह से रद हो जाएगी, पूरी तरह स से उसको क्या कर दिया जाएगा, cancel कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इसलिए आप form को apply करते समय, इन सभी बातों को ध्यान में जरूर रखिएगा, है ना, चलिए अगर इसका criteria फुल फिल करते होंगे, तो आप vacancy को जरूर apply कीजेगा, है ना, इसमें enroll technical classes को join कीजेगा, है ना, चैनल को subscribe कीजे, चलिए अगले session में मिलते हैं, तब तक के लिए, thank you